सब्सक्राइब किया? नहीं? चलो ठीक है, तो अभी करो और अपने दोस्तों से भी कराओ। और हाँ, बाद में तुमको भागने की जल्दी होती है तो लाइक भी अभी करो। Observations which determine whether the chemical reaction has taken place or not. अब हम बात करने जा रहे हैं उन ऑब्जर्वेशंस की जिन्हें देखकर मैं पता लगा सकता हूं किसी जगह पर केमिकल रिएक्शन हो पा रही है या नहीं हो रही है। ओके, तो सबसे पहले हम बात करते हैं chemical reaction must be associated with change in temperature. यहां पर हम बात करेंगे चेंज इन टेम्परेचर की। तो केमिकल रिएक्शन हो रही है ऐसा मैं कब बोल सकता हूं कि जब चेंज इन टेम्परेचर हो रहा होगा, यानी किसी भी रिएक्शन के दौरान अगर हीट इवॉल्व हो रही है या फिर हीट एब्जॉर्ब हो रही है तो मैं पता लगा लेता हूं कि भाई केमिकल रिएक्शन वहां पर हो रही है। कोई इवेंट हो रहा है और उस इवेंट में अगर हीट इवॉल्व हो रही है या एब्जॉर्ब हो रही है तो मैं डायरेक्टली समझ सकता हूं कि वहां पर क्या होगा, चेंज इन टेम्परेचर होगा, यानी कि केमिकल रिएक्शन टेक प्लेस हो रही है। इस बेस पर मैं केमिकल रिएक्शंस को दो पार्ट में डिवाइड कर पाता हूं। पहला, अगर किसी केमिकल रिएक्शन में हीट इवॉल्व होती है यानी हीट निकलती है, एग्जिट होती है, तो उसको नाम देते हैं एक्सोथर्मिक। एक्सो मतलब एग्जिट और थर्मिक मतलब हीट, तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन जिसमें हीट इवॉल्व होती है। फिर बात करते हैं हीट एब्जॉर्ब होती है अगर किसी केमिकल रिएक्शन में तो एंटर हो रही है तो एंडो हीट मतलब थर्मिक, तो एंडोथर्मिक रिएक्शन जिसमें हीट एब्जॉर्ब हो रही होती है, और हीट अगर इवॉल्व हो रही होती है तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन। नेक्स्ट पॉइंट की अगर बात करते हैं तो the reaction must occur between fixed quantities of the reactants. कोई केमिकल रिएक्शन हमेशा फिक्स क्वांटिटी ऑफ रिएक्टेंट्स के साथ होती है। कैसे? एग्जांपल को देख लेते हैं। मैंने आपसे बोला कि मेरे को वाटर मॉलिक्यूल बनाना है, तो वाटर मॉलिक्यूल यानी H2O कैसे बनता होगा? हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मिलने से बनता है। ठीक है, किस तरीके से बनता है उसको आप देखिएगा। हमने बोला कि दो हाइड्रोजन के एटम एक ऑक्सीजन एटम के साथ कंबाइन होता है तो बनाता है वाटर मॉलिक्यूल यानी H2O। Okay, अगर H2O बन रहा है, आपको दिखाई दे रहा है, तो क्या होता है, हमेशा दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन के साथ में मिलकर के वाटर मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन करता है। ठीक है, तो कहने का मतलब क्या हुआ, हमेशा फिक्स क्वांटिटीज जो होती हैं रिएक्टेंट्स की, रिएक्टेंट्स मतलब हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, और प्रोडक्ट क्या बन रहा है आपका H2O। तो जो प्रोडक्ट है वो हमेशा फिक्स क्वांटिटी ऑफ रिएक्टेंट से बनता है। ठीक है, अगर ऐसा स्टेटमेंट फॉलो होता है तो हम उसको नाम देते हैं कि वहाँ केमिकल रिएक्शन हो रही है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं तो the chemical reaction should follow the law of conservation of mass. जो केमिकल रिएक्शन है वो law of conservation of mass को फॉलो करती है। किसको फॉलो करती है? Law of conservation of mass को फॉलो करती है। अब ये क्या होता है law of conservation of mass? तो law of conservation of mass बोलता है कि जो आपके पास में रिएक्टेंट्स होते हैं, जो आपके पास में क्या होते हैं, रिएक्टेंट्स होते हैं, उनका टोटल मास, ठीक है, और जो प्रोडक्ट होते हैं उनका टोटल मास हमेशा क्या होता है, कंजर्व रहता है। कहने का मतलब रिएक्टेंट साइड का जो मास है और प्रोडक्ट साइड का जो मास है वो हमेशा क्या होता है, इक्वल होता है। किसी केमिकल रिएक्शन में मास ना तो लॉस्ट होता है और ना ही गेन होता है। यानी इस साइड में जितना मास था आफ्टर द रिएक्शन जब प्रोडक्ट बनेगा तब भी मास उतना ही रहेगा जितना मास पहले था। ओके, देख लेते हैं किस तरीके से। जैसे मान लीजिए Fe और S आपस में मिलते हैं तो कैसे दोनों का मास कंजर्व रहता है। अगर ये रूल फॉलो होता है, यानी प्रोडक्ट साइड और जो आपका रिएक्टेंट साइड है वो दोनों कैसे हैं, मास में इक्वल हैं, देन हम बोलते हैं कि वहाँ पर law of conservation of mass follow हो रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो law of conservation of mass follow हो रहा है। नेक्स्ट पॉइंट जो है, the products obtained must have properties different from those of the reactants. अब कहने का मतलब क्या होता है, जैसे आपने ये एग्जांपल देखा है H2O2 मिलकर के H2O बना रहे हैं, तो जो रिएक्टेंट्स होते हैं और जो प्रोडक्ट होता है, तो प्रोडक्ट की प्रॉपर्टी हमेशा रिएक्टेंट्स की प्रॉपर्टी से बहुत डिफरेंट होती है। आप यहाँ देख सकते हो H2 एक गैस होती है, O2 एक गैस होती है, लेकिन H2O जब बना तो वो क्या होता है कि लिक्विड होता है। तो कहने का मतलब क्या होता है, इनकी जो प्रॉपर्टीज होती हैं वो बहुत अलग-अलग होती हैं। ओके, वर्ड इक्वेशन क्या होती है? वर्ड इक्वेशन, तो सबसे पहले मैं एक सेंटेंस आपके सामने लिख रहा हूं। तो क्या होता है, when a sodium reacts with water, sodium hydroxide is produced and hydrogen gas is liberated. तो ये मैंने एक सेंटेंस लिख दिया है। अब ये सेंटेंस अगर मैं लिखता हूं तो एक सिंगल केमिकल रिएक्शन लिखने में बहुत टाइम लग जाता है, ठीक है। तो मैं क्या बोलता हूं, इस तरीके की जो फॉर्म है वो कही जाती है आपकी सेंटेंस फॉर्म ऑफ इक्वेशन। अब इसका ड्रॉबैक क्या है, as description of chemical reaction in a sentence form is quite long, so when it is written in shorter form by using words, some signs like plus and arrow is called word equation. अब होगा क्या, इस तरीके से अगर मैं सेंटेंस फॉर्म में किसी इक्वेशन को लिखता हूँ तो उसमें बहुत टाइम लगता है, बहुत लंबी हो जाती है। तो मैं इसको छोटी फॉर्म में लिखता हूँ, किसका इस्तेमाल करके, प्लस साइन और एरो साइन का इस्तेमाल करके। तो इस तरीके से बनने वाली जो शॉर्ट इक्वेशन होती है उसे आप नाम देते हो वर्ड इक्वेशन। क्या नाम देते हो? Word equation. देखते हैं कैसे लिखी होगी। तो मैंने आपसे बोला यहाँ सोडियम रिएक्ट करता है वाटर से, तो सोडियम प्लस वाटर यानी सोडियम कंबाइंस विथ वाटर। उसके बाद में क्या होता है, sodium hydroxide is produced and hydrogen gas is liberated. यानी बनता क्या है, सोडियम हाइड्रोक्साइड बनता है और हाइड्रोजन गैस बनती है। तो मैंने एरो लगाया यानी gives sodium hydroxide plus hydrogen. ठीक है, तो इस तरीके से बनने वाली शॉर्ट फॉर्म को आप नाम देते हो वर्ड इक्वेशन। अब हो सकता है कि हम क्या कर सकते हैं, जैसे ये सोडियम लिखा है तो इसका सिंबल पुट कर दें, वाटर लिखा है इसका सिंबल पुट कर दें, सोडियम हाइड्रोक्साइड का सिंबल पुट कर दें, हाइड्रोजन का सिंबल पुट कर दें। तो जो नई इक्वेशन बनेगी जिसमें हमने सिंबल्स पुट कर रखे हैं उस इक्वेशन को हम नाम देंगे सिंबॉलिक फॉर्म। तो ये मेरे पास में है एक सिंबॉलिक फॉर्म। अब सिंबॉलिक फॉर्म जो होती है ना वो दो तरीके की होती है। एक होती है जिसमें हम लेफ्ट साइड में नंबर ऑफ एटम्स और राइट साइड में number of atoms of different elements क्या कर देते हैं, इक्वल कर देते हैं। कैसे कर देते हैं, इक्वल कर देते हैं। तो उस टाइप की सिंबॉलिक फॉर्म को आप नाम देते हो बैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन। और जब लेफ्ट साइड में number of atoms of each element right side में मौजूद number of atoms of each element के बराबर नहीं होते हैं तो आप उसे नाम देते हो अनबैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन। और आपको याद रखना है कि जो अनबैलेंस्ड केमिकल इक्वेशन होती है उसका दूसरा नाम होता है स्केलेटल फॉर्म। खैर बैलेंस केमिकल इक्वेशन और अनबैलेंस केमिकल इक्वेशन को हम आगे आने वाले सेशन में देख रहे हैं, है ना। तो अभी आपको केवल याद रखना है कि वर्ड इक्वेशन क्या है, सेंटेंस फॉर्म का छोटा रूप, छोटी फॉर्म क्या कही जाती है, वर्ड इक्वेशन। और अगर वर्ड इक्वेशन में मैं सिंबल्स पुट कर देता हूं तो क्या बन जाती है मेरी symbolic form. Rules for writing a word equation. एक वर्ड इक्वेशन लिखने के लिए मैं क्या-क्या रूल्स यूज करता हूं। तो सबसे पहले रूल को हम देखते हैं। The substances taking part in chemical reaction that is reactants are always written in the left side of the arrow. तो मैंने आपसे बोला कि जो सब्सटेंसेस हैं जो टेक पार्ट कर रहे हैं केमिकल रिएक्शन में, जिनको हम नाम देते हैं रिएक्टेंट्स, उनको हमेशा एरो के लेफ्ट साइड में लिखा जाता है। कहाँ लिखा जाता है? लेफ्ट साइड में लिखा जाता है। एक इक्वेशन देख लेते हैं। ये मेरे पास में एक केमिकल इक्वेशन हो गई। तो इसमें मैंने क्या बोला, जो एरो है उसके लेफ्ट साइड में हमेशा हम किसको लिखते हैं, जो हमारे रिएक्टेंट्स होते हैं, जो टेक पार्ट करते हैं किसी केमिकल रिएक्शन में। ओके, सेकंड पॉइंट जो मेरे पास है, the substances formed after the chemical reaction that is products are always written on the right hand side of the arrow. अब यहाँ पर क्या होगा, कि वो सारे के सारे सब्सटेंसेस जो फॉर्म होते हैं, फॉर्म होते हैं मतलब प्रोडक्ट हैं केमिकल रिएक्शन के, उनको आप कहाँ लिखते हो? राइट हैंड साइड में लिखते हो। कहाँ लिखते हो? Right hand side of the arrow. तो ये रहा एरो, एरो के राइट साइड में आपने किसको लिखा है? जो प्रोडक्ट हैं, यानी कि जो चीजें इसमें बनी है, इस केमिकल रिएक्शन में बनी है। ओके, दोनों पॉइंट क्लियर है। तो हम बोलेंगे लेफ्ट साइड में क्या लिखना है, जो टेक पार्ट कर रहे हैं यानी रिएक्टेंट्स। राइट साइड में किसको लिखना है, जो फॉर्म हो रहे हैं यानी कि प्रोडक्ट्स। ओके, नेक्स्ट पॉइंट जो है, a plus sign is put in between the reactants और बिटवीन द प्रोडक्ट्स। तो क्या होगा यहाँ पर, प्लस साइन लगाना होगा आपको। क्या लगाना होगा? प्लस साइन लगाना होगा किसके बीच में? रिएक्टेंट्स के बीच में, या फिर किसके बीच में? प्रोडक्ट्स के बीच में, अगर ये दो या दो से ज्यादा हैं तो। तो मैं क्या बोलता हूँ कि अगर मेरे पास में देखो यहाँ पर जो रिएक्टेंट है वो कैसा है, एक ये रहा रिएक्टेंट, एक ये रहा रिएक्टेंट। तो रिएक्टेंट क्या है, एक से ज्यादा है, तो इनके बीच में क्या लगाना पड़ा मेरे को, प्लस साइन लगाना पड़ा। इसी तरीके से प्रोडक्ट एक ये रहा, प्रोडक्ट दूसरा ये रहा, अगर प्रोडक्ट भी एक से ज्यादा हैं तो उनके बीच में क्या लगाना पड़ेगा, प्लस साइन लगाना पड़ेगा, ताकि हम उनको दिखा पाए कि वो डिफरेंट है, अलग-अलग है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट मेरे को बोलता है an arrow is put between the reactants and products. Reactants और प्रोडक्ट्स के बीच में मेरे को क्या लगाना होता है, एरो लगाना होता है। ये रहे रिएक्टेंट, ये रहे प्रोडक्ट्स, इनके बीच में मैंने क्या लगा दिया, एरो लगा दिया। The arrow shows the direction of reaction in which it proceeds. तो क्या होता है, एरो आपको क्या बताता है कि डायरेक्शन क्या है इस प्रोसेस की। तो क्या होगा, देखो ये जो रिएक्टेंट है ये दोनों मिलकर के ये प्रोडक्ट बनाते हैं, तो एरो इधर की तरफ है, ठीक है। ऐसा कभी भी नहीं होगा कि ये दोनों मिलकर के ये बना रहे हो, ठीक है। ऑलवेज ये दोनों मिलकर के ये बनाएँगे, ये दोनों मिलकर के ये नहीं बनाएँगे, ऐसा ये एरो बता रहा है। समटाइम्स ऐसा होता है कि ये दोनों मिलकर प्रोडक्ट बनाते हैं और वो प्रोडक्ट वापस से मिलकर फिर से रिएक्टेंट्स को ही प्रोड्यूस कर देते हैं। ऐसी रिएक्शंस को हम नाम देते हैं बाई डायरेक्शनल रिएक्शंस। क्या बोलते हैं, बाई डायरेक्शनल रिएक्शन। तो उनमें एरो क्या होता है, दोनों डायरेक्शन वाला लगता है, ठीक है। जनरली जो रिएक्शंस होती हैं वो कैसी होती हैं, यूनिडायरेक्शनल होती हैं, यानी कि रिएक्टेंट्स मिलकर के प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करते हैं, तो सिंगल डायरेक्शनल एरो आप यूज करते हो। ओके, अब मेरे पास में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आया, यानी हैशटैग का पॉइंट आया। तो क्या है, in the word equation when symbols and chemical formulae of the reactants and products are used then it is called as symbolic form of chemical equation. ठीक है, तो हम क्या बोलेंगे, जब वर्ड इक्वेशन में आप सिंबल्स केमिकल फॉर्मूले लिख देते हो रिएक्टेंट और प्रोडक्ट्स के, तो उस वर्ड इक्वेशन को आप नाम देते हो symbolic form of chemical reaction.